आज जो हालात हैं उसका जिम्मेदार कौन है?
जरूर। रोहित जी, मैं समझता हूं उसका जिम्मेदार सबसे ज्यादा विपक्ष है। और आप खुद देखिए किस तरह से नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी ने बार-बार जनता को यह अपील करके स्पष्ट कर दिया कि देश का जो मुस्लिम नागरिक है, हिंदुस्तानी है, उसका कोई हक सीएए के पास होने से नहीं जाता है। एनआरसी की प्रक्रिया शुरू भी नहीं हुई है, लेकिन ममता बनर्जी कहती है यूनाइटेड नेशंस आ जाए, मतलब हमारे देश की जो स्वायत्तता है वही खत्म हो जाए, जिस आधार पे लोकतंत्र होता है, और यूनाइटेड नेशंस कूद दे। ओवैसी जी को मैं सुन रहा था, ओवैसी जी ने तो संसद में बिल फाड़ दिया और अभी भी बात कर रहे थे मुसलमानों की केवल और केवल। अरे आप बताइए, यहां वारिस पठान जी बैठे, मैं उनसे पूछता हूं, कौन सा ऐसा वायलेशन है किस अनुच्छेद का संविधान के, जिसकी वजह से ये कहते हैं कि मुसलमानों के अधिकार का हनन हो रहा है। तीसरी सबसे बड़ी बात जो मैं कहना चाहता हूं, आप देखिए न्यूज़पेपर में सरकार अपील भी दे रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश में देखिए समाजवादी पार्टी की सरकार में 200 दंगे हुए तो उनको मलाल है कि योगी जी की मजबूत सरकार में दंगे क्यों नहीं होते। संभल के जो समाजवादी पार्टी के एमपी हैं वही नामजद है, वो भड़का रहे थे। लखनऊ में भी जो रिपोर्ट आ रही है वहां समाजवादी पार्टी के नेताओं को पाया गया भड़काते हुए।
भाटिया जी,
तीसरी अहम बात, जब मस्जिद में नमाज पढ़ने जाया जाता है तो क्या मस्जिद की नमाज के बाद ये राजनीतिक इसको रूप देना कितना उचित है?
भाटिया जी, हम्म,
रोहित जी, एक पैम्फलेट है, ये सर्कुलेट हुआ तो हमारे पास भी आया, इसमें कैसे भय फैलाया जा रहा है। लिखा है कि 35 करोड़ मुस्लिम है देश में, इसमें से 30 करोड़ मुसलमानों की नागरिकता चली जाएगी।
भाटिया जी, भाटिया जी, जो विज्ञापन आपने चार दिन के बाद दिया जब लोग सड़कों पे आ गए, वो पैम्पलेट आपको भी पहले छपवा के बंटवा देना चाहिए था ना कि जो अफवाहें फैल रही हैं वो गलत हैं, पहली चीज।
तो मैं केवल इतना ही कहूंगा, सीएए पढ़िए, उसके बाद कानून पढ़िए सिटीजनशिप एक्ट का, और आपके चैनल पे बता दें किस तरह से किसी का हक मारा जा रहा है।
दूसरा, आप ये कहते हैं कि विपक्ष जिम्मेदार है, सरकार आपकी है Gaurav Bhatia, पुलिस आपकी है Gaurav Bhatia, लोकल एजेंसियां सारी खुफिया आपके पास हैं जो आपको पहले से आगाह कर रही होंगी कि अगर इस तरीके की कोई तैयारी चल रही है तो उससे कैसे निपटने के लिए तैयार होना चाहिए सरकार को भी।
नहीं, गलत रोहित जी, गलत रोहित जी,
आप कह रहे हैं कि विपक्ष जिम्मेदार है, तो आप लोग किस लिए विपक्ष को जिम्मेदार बताने के लिए केवल या रोकने के लिए अगर कुछ ऐसा करना चाहता है विपक्ष तो?
मैं उत्तर देता हूं, मैं मैं उत्तर देता हूं, नहीं, मैं आपकी बात का उत्तर देता हूं। क्या यह सत्य नहीं है कि पार्लियामेंट में भी जब बहस हुई इस बिल पे, सीएबी पे, उसके बाद गृह मंत्री अमित शाह जी ने बिल्कुल स्पष्ट किया, नरेंद्र मोदी जी ने चुनावी रैलियों से जो लाइव टेलीकास्ट हुई ये बताया कि किसी भी देश के नागरिक का कोई भी हक मारा नहीं जाएगा। और सबसे बड़ी बात है, जहां जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वहां पे नेताओं का क्या रोल है आप बताइए। सकारात्मक रूप में अगर आपको प्रदर्शन करना है आप करिए, लेकिन आप दंगई नहीं बन सकते। अरेस्ट हुई है, कल योगी जी ने यह भी कह दिया है कि चिन्हित कर लिया है दंगाइयों को, उनकी संपत्ति भी जब्त करेंगे, उनको कानून के अनुसार सजा भी होगी।
Gaurav Bhatia, योगी जी ने कल जो कहा उसके बावजूद मैं आपको उत्तर प्रदेश के 10 शहरों की तस्वीरें भी दिखा सकता हूं जहां पर आग लगी हुई है।
लेकिन जितनी जिम्मेदारी सरकार की है उतनी विपक्ष की भी है कि भड़काऊ भाषण ना दे।
10 शहरों की कम से कम तस्वीरें दिखा सकता हूं उत्तर प्रदेश के, जहां आग लगी हुई है, जहां पर पुलिस वाले मार खा रहे हैं, जहां गाड़ियों को जला दिया जा रहा है, जहां सड़कों पर पथराव हो रहा है, जहां आम आदमी को घर से बाहर निकलने में डर लग रहा है कि निकल गए तो पता नहीं जिंदा लौट पाएंगे कि नहीं। आप कह रहे हैं कि योगी जी ने कल चेतावनी दे दी है, ऐसी चेतावनी किस काम की फिर जिसका कोई डर नहीं है?
बिल्कुल। अच्छा, आ, रोहित, रोहित जी, आपके चैनल पे ही कल चल रहा था कि डीजीपी ओपी सिंह जी खुद जो है सड़कों पे थे, वो स्थिति का जायजा लेके नियंत्रण कर रहे थे, अरेस्ट हुई। योगी जी ने अपील भी करी है। मैं दोबारा कहूंगा कि जो दंगाई हैं उनको बख्शा नहीं जाएगा और संविधान केवल इतनी इजाजत देता है कि आप प्रदर्शन करें, हिंसा की इजाजत नहीं देता है, जो ममता बनर्जी कह रही हैं। राहुल गांधी का आप ट्वीट देखिए, 144 धारा लगाई है, गलत है, और मध्य प्रदेश में सारे जिलों में 144 धारा लगी हुई है। तो इस तरह की दोहरी बात करना, विष फैलाना, समाज को बांटना, ये कितना उचित है?